हातरस के भूल घड़ी में पीड़ता के घर पहुंचे राष्टिय लोगदल के राष्टिय उपाजेक्ष पूर्फ सांसाद जैन चौदरी के साथ पुलिस द्वारा किये गए लाठी चार्ज के विरोध में सौंबार को रालोध के सेखनों कारकरता बाजना कस्वे के पर पहुंच गया राष्टिय लोगदल के कारकरताओं ने मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ और प्रधान मंत्री नरेन मोदी का पुतला देहन किया जहां रालोध के कारकरताओं के आगे पुलिस बेबस नजर आई पिरभारी निरिक्षक लोगेस भाटी से राष्टिय ल जोगदल के नेता योगेस नहवार के समझाने पर बमुश्किल कारकरता शांत हुए नेता रविंद नर्वार ने बताया कि देश और प्रधेश में गूंगी बहरी और तानाशा सरकार काम कर रही है और किसानों ने इस सरकार को शाशक बनाया है वही किसान इस सरकार की चार प्रदर्शन में रालोद के सेट्रों कारकरता मौजूद रहे तो वहीं पुतला देहन के दोरान हातरस में दबंगई दिखाने वाली पुलिस मत्रा जिले के थाना नौजील के कस्वा गाजना में एक बार फिर रालोद कारकरताओं के सामने बेबस नजर आई पुतला फुंक्रें के दोरान रालोद कारकरता और पुलिस के बीच काफी जड़त देगने को मिली मीडिया से बात करते हुए रालोद नेताओं ने बताया के आगामी बारह तारीक को मत्रा में इस गुंगी बहरी सरकार के खिलाब बहुत बड़ा अंदोलन किया जाएगा जिसमें दिखाया जाएगा कि किसानों में कितनी तागत है किस मामले में धन्ना पदर्शन और पुत्रा देल किया जाएगा जिए जहन चौधरी जब हात्रस गए थे पीडिता से मिलने के लिए उनको परमीशन देने के बाद पीछे से पत्रकारों से बात करते समय पे लाटी चार्ज हुआ उसके हम भरसक निर्दा करते हैं और जिस किसान और मजदूरों की जो आवाज है जहन चौधरी उनकी आवाज को दबाने का जो इनोंने सरकार ने काम किया है यह योगी सरकार के इशारे पर हुआ है और इस योगी सरकार से हमने आज लड़ाई छेड़ दी है और यह लड़ाई बहुत भंभी चलेगी और इसके हम बारह तारीक को बहुत बड़ा अंदोलन करने जा रहे हैं जो कोशिश की जाएगी कि आसपास हो और अगर हमारे किसान और मजदूरों पर जो मुकदमें नों लिखे हैं और लिखने की योजना बना रहे हैं तो जो दवाब की राजनीति यह करना चाहते हैं उसे खतम करन हमारी मांगें नहीं मानी गई तो इस एक्सप्रेस वे को जब तक जाम रखेंगे जब तक हमारा जी चाहेगा और जब तक हमारी मांग कूली नहीं की जिस तरह राश्ट्री लोगदल वालों ने धरना प्यासन किया अभी चार दन पहले नोजी ने जाता उन लोगों का भी म लोगद में वापक लेने पूर है कि निस की सरकार सदा रहेगी यह सदा रहने वाली सरकार नहीं इसे हैं वह कि योजणा के बैंकि यह चाहीए यहां उन्हों asi जो इन्होंने गलती किये, माफ करने योग नहीं है, किसान के मसिया चौदरी चरंज सिंग के बेटे पे लाठी इन्होंने चाहिए, यह चीजें आत्मा को जगजोर के रख दिया है, किसानों को, मजदूरों को, यह हमारे नेता को इन्होंने आत्मगाती हमला किया है, नेता को मारना चाहते थे तो कारेकर्ताओं का धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्हों अपनी छाती अड़ा करके बचाने का काम किया और यह लड़ाई हमारी जब तक रहेगी जब तक यह सरकार गिर नहीं जाती इसे आर पार की लड़ाई लड़ने के एक और वाद योगरी जी बताईए यह जो तीन किसान अज्जादेश लाई गए हैं सरकार द्वारा इसमें आपकी पार्टी भी विरूद कर रही है क्या मंबा है देखिए यह लाटी चार्ज ही उस अध्यादेश का हमने बहुत जबर्जस विरूद किया एक तारीक में बहु हमारी बहुत बड़ी मांग है कि जब तक MSP की घारंटी यह लोग नहीं देंगे जब तक यह लाइन नहीं जोड़ी जाएगी कि MSP से नीचे कोई आदमी अगर किसान की उपज को खरीदेगा तो उसके खिलाब कारवाई होनी चाहिए यह लाइन अगर नहीं जोड़ी जाए यह कॉंट्रेक्ट फार्मिंग में आ रहे हैं इसमें अवस्टक बस्तू अधिनियम में यहूं चावल दलहन प्याज आलू जो हुआ करते थे अवस्टक बस्तू अधिनियम के मेंसे इन चारो पांचों चीज़ों को सर्तों के तेल को निकाल दिया है और भंडारन की खुली कि योजना है इसको समझने की बहुत जादा जनुवत जी रवंदर जी बताईए आज यह तरह किस मक्सद से जया जया है यह एक तलित वच्ची के यहां गमी में शरीक होने के लिए उसके परिवार को सांतोना देने के लिए किसान निता मानमें जहन चौदरी जी महां पहु इन लोगों में स्वयन में हुआ और यही आक्रोश उस दिन से लेकर आज तक उत्तर प्रदेश की सड़कों पर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा जो कल बहुत बड़े जंसेलाव के रूप में आपने मुझे अफ़न नगर में भी देखा होगा और यहां भी आप दो कारकरता आक्रोशित होकर योगी के पुतले को जलाने की तयारी कर रहे थे तो किस तरह से पुलिस वाले योगी के कारकरताओं की तरह एक सरकारी मुझाल मुलाजिम और किस तरह से यह लोग चमचागीरी पर उतर रहे हैं पुलिस वाले यह प्रशासन वाले आपने अपनी आखों से देखा इस कैमरे को घुमा कर जड़ा दिखा और दीजिएगा जनता से मेरी आप से निवेदन है जनता को दिखा दिखाईएगा कि पुलिस वाले इस तरीके से लड़ देखे चलिए हम माननी जैन चौदरी के कार करता है यह हमारे कार करता है इनमें आकरोश था यह तो यह समझ में आता है लेकिन यह पुलिस वाले इनको तो अपनी जूटी करनी चाहिए यह उसे चीना जप्ती हमारे कार करताओं से ऐसे लड़ रहेते हमारे कई कार करताओं के साथ आज यहां पर भी धक्का मुक्की और वो तो यह नौजील और बाजना की ये वीर धरती ह प्रशाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषा जैन चौदरीजी के नित्रत में यहां एक जना क्रोश रेली इतने बड़े रूप में होने जा रही है इन लोगों को ही अषास करा देंगे कि यहां लोगतंतर ही चलने वाला है लोगतंत्र ही चलेगा, हर मजलूम की, हर मजदूर की, हर युवा की, हर किसान की आवाज को यहां तरजी दी जाएगी, उसे बुलंद किया जाएगा इस तरह आवाज दवानी का प्रियास अगर करोगे, तो हम आपकी कुर्सी की चारोट तामे नीचे से खीच लेंगे, और आपको कुर्सी से गिरा देंगे, यह हम एलान करते हैं आज इस धरती